सत्पुरा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है Interesting facts about सत्पुरा नेशनल पार्क सत्पुरा नेशनल पार्क एक प्राचीन वन्यजी वावास है जो 526 वर्ब किलोमेटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है पक्षी शोदकर्ता डॉक्टर सलीम 1981 में ख्षेत्र का अब्रमन किया था जिन्होंने इससे सरकार से अभ्यारण्य बनाने के लिए मान्द किया था उसी वर्ष पाक बोरी अभ्यारण्य 486 वर्ब किमी और पंच्मणी वन्यजीव अभ्यारण्य 417 वर्ब किमी को शामिल करके 1427 वर्ब किलोमेटर क्षेत्र को सत्पुरा नेशनल पाक भोशित किया गया सत्पुरा नेशनल पाक को वर्ष 1999 में टाइगर प्रोजेक्ट के नेटवक में जोड़ा गया और बोरी सत्पुरा टाइगर रिजर्ग बनाया गया यह जगह पुरा तत्व में गहरी दिल्चस्पी रखने वाले लोगों के लिए बहुत ही आकर्शक है क्योंकि इसमें प्राचीन काल के बहुत सारे रॉक शेर्ट है जो सुन्दर चित्रों से अलंकृत है सत्पुरा नेशनल पाक की उचाई समुन्दर तल से 300 से 1352 मीटर तक है इस नेशनल पाक का भूभाग अत्यन्त उबढ़ खाबड है और इसमें आकर्शक गहरी घाटियां, बलुआ पत्थर की चोटियां, सक्री घाटियां, नदिया, जर्ने, साल के घने-घनेहरे जंगल और औशधिय जड़ी बूटियां है इसके साथ साथ किस नेशनल पाक में सागौन के जंगलों के बड़े हिस्से भी है यह हुआ जगह है, जहां हर वन्यजी प्रेमी को जंगल, सुन्दर पहाडी इलाकों नालों और अत्यदेक सुन्दर जंगलों आदी के दृश्य का आनंद लेने के लिए जाना चाहिए सत्पुडा नेशनल पाक जैव विविध्ता में सम्रिधा है इस नेशनल पाक में विविन प्रकार के स्तंधारी दूरलब प्रजातियों के जानवर और सरीस्रप की निवास है सत्पुडा नेशनल पाक के बनस्पती और वन्यजीद सत्पुरा नेशनल पार्ख में औशधिय गुनों वाले कई पौधे लगाये थे तेरा सौ से अधिक प्रजातियों के बंस्पतियां पाई जाती हैं, जैसे कि साल, तेंदू, सागौन, महुआ, बेल, बांस, घास, जान्दियों मित्यादी, सत्पुरा नेशनल पार्ख में पा गूर, वेवी, रीसस मकाक, चिनकारा, जंगली सुअ, फिरन, लोमडी, उरने वाली गिलेहरी, सत्पुरा नेशनल पार्ख में पाए जाने वाले प्रमुख पक्षी, मालाबार प्रिध हॉन बिल्स, क्रास्टड हॉक इगल्स, हनी बुजर्ड्स, पैराडाइस पाकों, शंतिपून जंगल, गहरे घाटियों, जल्धाराओं, जंगली वन स्थानों और अन्य कई जगहों के मनोरम ब्रिष्य देख रोमांचित हो सकता है। राइबा होते हैं। वन्य जीवों का अवलोकन के लिए जीप सफारी सबसे सर्वोत्तम तरीकों में से एक है। सतपुरा नेशनल पार्क के सफारी के लिए हाथी एक दूसरा मनोरंजक तरीका है। विशेश रूप से बागों को देखने के लिए सफारी बेहत खास है। सत्पुडा नेशनल पार्क प्रबंधन द्वारा मंडे सफारी के दौरान टाइगा शो आयोजित किया जाता है टाइगा शो में आपको बागों को देखने या फोटोग्राफी करने के लिए निश्चित शुर्क भरना पड़ता है सत्पुडा नेशनल पार्क में जीप और हाथी की सफारी के अलावा डैन्वा नदी में नाव के सफारी भी किया जा सकता है जो आपके लिए बेहद रोमांचक अनुभब हो सकता है सत्पुडा नेशनल पाक में नाब की सफारी जंगल की खुबसूरत पहाडियों और रोमांचकारी वन्यजीवों को देखने का एक शांदार अफसर प्रदान करती है आप पक्षियों और जानवरों की नदियों के किनारे बिचरन करते देख रोमांचित हो जाएंगे सत्पुडा नेशनल पाक प्रवेश द्वार सत्पुडा नेशनल पाक सफारी के लिए तीम प्रवेश द्वार है जो इस प्रकार है मधाई गाउं से मधाई प्रवेश द्वार पंचमणी की ओर से कज़वी प्रवेश द्वार अनार पानी प्रवेश द्वार सत्पुरा नेशनल पाक में यात्राओं को पूरा करने के बाद, आप अपनी यात्राओं को और अधिक रोमान्चक बनाने के लिए इसके आस्पास के आकर्शक परियतक स्थलों का ब्रह्मन कर सकते हैं। पेंच नेशनल पाक यह नेशनल पाक मध्य प्रदेश और महराष्ट्रा में अवस्थित प्रसिध नेशनल पाक है। 380 किलोमेटर की दूरी पर स्थेतिय नेशनल पाक एशिया में अपने प्राकृतेक और वन्यजीव अभ्यारण्य के लिए जाना जाता है। इस नेशनल पाक में मुख्य आकर्शन रोमांचकारी वन्यजीवों का अबलोकन करना है। जहां आप निर्न प्रकार के मुख्य वन्यजीवों को देख सकते हैं। बाग, गौर, सांभर, चीतल, भौंकने वाले हेरन, काले हेरन, चार सिंग वाले हेरन, जंगली बिल्ली, अजगर, जंगली मूर्गी, खरगोश, बंदर, तेंडवा आदी, नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य मध्यप्रदेश का एक प्रसिव वन्यजीव अभ्यारण्य है, जो 5500 वर्ग किलोमिटर क्षेत्र में फैला हुआ है। इस वन्यजीव अभ्यारण्य में वन्यजीव प्रेमी विभिन प्रकार के वन्यजीवों को देख सकते हैं, जैसे की बाग, तेंदुआ, जंगली कुत्ते, लोमडी, नीगाय, सांभर, चीतल, शिनकारा, भालू आदी, पंचमडी, पंचमडी भारत के मध्य प्रदेश राज् स्टेशन है, जो समुद तल से 2500 फीट उचाई पर एक पठार पर स्थित है, जो स्थान पुरानी दुनिया के आकर्शन के रोमान चक द्रिश्य प्रस्तुत करता है, यह स्थान उन लोगों के लिए एक अद्बुत गंतव्य है, जो आराम से सेरिया ट्रैकिंग करना चाहते ह सक्पुडा नेशनल पाक घूमने का सबसे अच्छा समय 15 अक्तूबर से 30 जून तक है, लेकिन पंचमडी पर्यकों के लिए साल भर खुला रहता है